हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से RiyaArts पे। तो आज की हमारी वीडियो है festival and wedding wear sharara suit की haul अनबॉक्सिंग एंड review, जो कि मैंने अमेज़न से परचेज़ किया है। तो अमेज़न पे चल रही है Blockbuster Value Days sale, जो कि है फोर्टीन से लेकर सेवनटीन ऑफ अप्रैल तक। तो इस पर आपको फिफ्टी टू एटी परसेंट तक का ऑफ मिल जाएगा, जाके चेक कर लेना, बहुत ही अच्छी सेल है। और ये है फर्स्ट प्रोडक्ट जो कि वाइन और वाइट कलर कॉम्बिनेशन में sharara suit, और इसकी प्राइस है one thousand and six hundred rupees. और इसका मैंने कलर वाइन परचेज़ किया है, इसमें आपको और भी कलर अवेलेबल मिल जाएंगे। और इसकी साइज़ मैंने परचेज़ किया है वो है एम, इसमें आपको और साइजेस मिल जाएंगे। तो इसका आपको शरारा के कुर्ती का इस तरह का नेक मिल जाएगा, राउंड नेक, और इसकी फुल आपको ना इस तरह का एम्ब्रॉयडरी वर्क मिल जाएगा फ्रंट और बैक दोनों साइड पे। और ये इसके स्लीव्स, तो स्लीव्स आपको ना फुल स्लीव्स मिल जाएगी और इसके ऊपर भी ना सेम इस तरह का फ्लावर वाले थ्रेड एम्ब्रॉयडरी के पैच वर्क टाइप में मिल जाएगा। और ये नीचे की तरफ से ना आपको थोड़ा सा ना डिजाइन टाइप में वर्क मिलेगा, सेम वर्क का। और इसका ना इनर आपको ना सैंतून फैब्रिक का मिल जाएगा, थोड़ा सा सिल्क थोड़ा सा सैटन फैब्रिक टाइप का होता है। और ऊपर वाला जो फैब्रिक है जिसपे वर्क कर रखा है वो आपको जॉर्जेट मिल जाएगा। और ये इसकी बॉटम, तो बॉटम आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से ना इस तरह की इलास्टिक की मिल जाएगी। और नीचे की तरफ से ना आपको थोड़ा सा ना प्लाजो टाइप में मिलेगा और फिर शरारा का जो घेरा टाइप में आता है ना उसी तरह से मिल जाएगा। और इसका भी ऊपर वाला जो फैब्रिक है वो है जॉर्जेट और इनर आपको सैंतून फैब्रिक का मिल जाएगा। तो काफ़ी कंफर्टेबल फैब्रिक है जॉर्जेट। और ये आपको बॉटम फुल प्लेन मिलेगी। और ये इसका दुपट्टा, तो दुपट्टा आपको अच्छा खासा बड़ा मिलता है लेंथ और ब्रेथ दोनों में भी, लेकिन ये आपको ना फुल इस तरह का प्लेन मिल जाएगा, क्योंकि जो इसका टॉप है, जो शरारा की कुर्ती है वो ना आपको फुल एम्ब्रॉयडरी वर्क में मिलेगी। तो बॉटम और दुपट्टा प्लेन में। और ये मैंने वेयर करके दिखाया है, पहनने के बाद बहुत ही प्यारा लग रहा था, बहुत ही कंफर्टेबल है और काफ़ी अच्छा फैब्रिक है। आप इसे ना wedding में भी पहन सकते हो या फिर फेस्टिव पे भी पहन सकते हो। पहनने के बाद बहुत ही अच्छा कलर लग रहा था, उसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, ज़्यादा चीप या ज़्यादा अच्छी भी क्वालिटी नहीं है, ओके ओके वाली अच्छी ही है। और ये नेक्स्ट sharara suit जो कि Xomantic ब्रांड का सीक्वेंस वर्क का sharara suit और इसकी प्राइस है one thousand five hundred and ninety nine rupees. और इसका कलर मैंने परचेस किया है कुछ इस तरह का ब्लूइश टाइप में, थोड़ा सा ना नेवी ब्लू टाइप का कलर है ये। और इसमें आपको ना और भी कलर्स अवेलेबल मिल जाएंगे। और इसकी साइज़ मैंने परचेज़ किया है वो है एस, इसमें आपको और भी साइज़ मिल जाएगा। तो इसका आपको ना राउंड नेक मिल जाएगा कुर्ती का, उसके ऊपर आपको ना पाइपिंग मिल जाएगी गोल्डन में, और बीच में इस तरह के ना थोड़ी सी पेपर मिरर वर्क, थोड़ी सी थ्रेड एम्ब्रॉयडरी और सीक्वेंस वर्क की स्ट्रिप लाइन मिल जाएगी। और फुल कुर्ती पे ना आपको इस तरह की थ्रेड एम्ब्रॉयडरी टाइप के वर्क मिलेगा। और इसके स्लीव्स, तो स्लीव्स आपको प्लेन मिलेगी और एंड में आपको गोटा पट्टी की लेस लगी हुई मिल जाएगी। और इसका आपको फैब्रिक मिल जाएगा जॉर्जेट। और इसके ना नीचे की तरफ आपको ना थोड़ी सी बॉर्डर टाइप का वर्क में मिल जाएगा। और इसके साथ आपको ना इनर भी मिलता है, तो इनर आपको फ्रंट और बैक दोनों साइड पे मिल जाएगा। और थोड़ा सा ना इस तरह कट आउट वर्क मिल जाएगा, इनर थोड़ा सा छोटा और जो ऊपर वाला फैब्रिक हो थोड़ा सा बड़ा।
और ये इसका बैक साइड आपको फुल प्लेन मिल जाएगा और इसका फैब्रिक जॉर्जेट काफ़ी अच्छा। और ये इसकी बॉटम, तो बॉटम आपको ना प्लाजो में मिल जाएगी, आगे और पीछे से इलास्टिक और फुल इसका जो फैब्रिक है वो है जॉर्जेट। और इसके साथ ना आपको इनर फैब्रिक भी मिलता है संतून का, थोड़ा सा ना सिल्क टाइप का फैब्रिक होता है, तो काफ़ी अच्छे से थिक फैब्रिक है, ज़्यादा ही ना ऐसे ट्रांसपेरेंट वाला नहीं है, काफ़ी अच्छे से आप इसे ना कंफर्टेबली वेयर कर सकते हो। और ये इसका दुपट्टा, तो दुपट्टा आपको ना थोड़ा सा स्टॉल टाइप में मिल जाएगा, लेंथ में बड़ा लेकिन ब्रेथ में छोटा। और इसका भी वर्क आपको ना कुर्ती ही टाइप का मिल जाएगा, सेम वर्क और बीच बीच में इस तरह का फ्लावर टाइप का वर्क मिलेगा। और फुल दुपट्टा पे अगर आपको चारों तरफ ना गोटा पट्टी की लेस लगी हुई मिल जाएगी और दो तरफ से ना हेवी वाला वर्क और दो तरफ सिर्फ गोटा पट्टी की लेस ही मिलेगी। और इसका फैब्रिक है जॉर्जेट जो कि काफ़ी अच्छा है। और ये मैंने वेयर करके दिखाया था, पहली बार बहुत ही प्यारा लग रहा था, काफ़ी अच्छा heavy work दिया गया है। और ये अपना wedding में भी पहन सकते हो, फेस्टिव पे भी पहन सकते हो, स्पेशल ओकेजन पे भी पहन सकते हो, जो कि ना heavy work वाला ओकेजन होते हैं। काफ़ी प्यारा लगेगा, काफ़ी कंफर्टेबल है, क्वालिटी भी। और ये इस वीडियो का लास्ट प्रोडक्ट जो कि है ब्लैक sharara suit और इसकी प्राइस है one thousand two hundred and forty nine rupees. और इसका कलर मैंने ब्लैक परचेस किया है, इसमें एक ही कलर ऑप्शंस अवेलेबल है। और इसका मैंने साइज़ परचेस किया है एम, इसमें आपको और भी साइज़ मिल जाएंगे। तो ये कुछ इस तरह का ब्लैक कलर का sharara suit है। तो उसके कुर्ती का आपको मिल जाएगा राउंड नेक और ये जो ना नोट दे रखी है आपको बैक साइड पे मिल जाएगी विद लटकन्स। तो काफ़ी अच्छे से ना ये पैकिंग करके मिले हैं लटकन्स, ताकि ये ना ख़राब ना हो। और ये इसका जो नेक है वो आपको ना कुछ इस तरह का राउंड नेक मिल जाएगा। इसके ऊपर आपको ना थोड़ा सा ना जरी टाइप का वर्क मिल जाएगा, थ्रेड एम्ब्रॉयडरी टाइप का वर्क, और थोड़ा सा ना पिंक फ्लावर मिल जाएगा गोल्डन में। और बीच में ना आपको बटन वाले फ्लावर मिलेंगे सेम फैब्रिक पे, जो कि काफ़ी अच्छे से दे रखा है। और ये है इसकी स्लीव्स, तो स्लीव्स आपको ना प्लेन मिल जाएगी और एंड में इस तरह की सेम वर्क की बॉर्डर मिल जाएगी। और फुल कुर्ती पे ना आपको फॉइल प्रिंट मिल जाएगी। और ये बॉर्डर जो है ना ये भी फॉइल प्रिंट की ही है, तो ना फॉइल प्रिंट ना निकलने का चांस है इसका, तो ज़रूर एक इसका ना वॉश चेक कर लेना कि निकलता है या नहीं। डायरेक्ट ही आप इसे ना वॉश मत करना, थोड़ा सा इसकी ना वॉश चेक कर लेना कि इसे ना फर्स्ट टाइम ड्राई क्लीन करना है या हैंड वॉश चलता है। और इसके ना आपको नीचे की तरफ फ्रंट और बैक दोनों साइड पे ना इस तरह की लेस लगी हुई मिल जाएगी। और ये स्ट्रेट कुर्ता है तो साइड से इस तरह का कट मिल जाएगा बैक साइड। तो बैक साइड पे ना आपको ऊपर की तरफ जो ये लटकन दे रखे ना बैक साइड पे, तो ये कुछ इस तरह के गोल्डन वाले ना पर्ल वर्क में है। और बैक साइड पे भी आपको सेम वर्क मिलता है, लेकिन बैक साइड वाला जो वर्क है ना वो आपको फॉइल प्रिंट वाला मिल जाएगा और फ्रंट में आपको थ्रेड एम्ब्रॉयडरी मिल जाएगा। तो फॉइल प्रिंट एक बार चेक कर लेना। और ये है इसकी बॉटम, तो बॉटम आपको प्रॉपर शरारा में मिल जाएगी। फ्रंट और बैक दोनों साइड से इलास्टिक और नॉट मिल जाएगी। फ्रंट में इलास्टिक और नॉट दोनों भी मिलता है आपको इसमें। और ये भी आपको ना फुल इस तरह की ना फॉइल प्रिंट वाले ना डॉट टाइप की मिल जाएगी और नीचे की तरफ इस तरह का घेरा टाइप में मिल जाएगा। और ये बॉटम का आपको फैब्रिक मिल जाएगा सिल्क ब्लेंड, और ये काफ़ी अच्छा सिल्क ब्लेंड है। कुर्ती का और बॉटम का सेम फैब्रिक है सिल्क ब्लेंड।
और ये इसका दुपट्टा, तो दुपट्टा आपको ना दो कलर में मिल जाएगा, पीच और ब्लैक दोनों कलर में। साइड से इस तरह का पीच कलर है और बीच में ब्लैक मिल जाएगा। और ये फुल दुपट्टा पे आपको ना इस तरह की ना के फॉइल प्रिंट की ना डॉटिंग टाइप के ना लाइंस मिल जाएंगे। और इसके आपको चारों तरफ इस तरह की सेम लेस लगी हुई मिल जाएगी, जैसे कुर्ती के नीचे वाली साइड पे दे रखा है। तो सेम आपको इस तरह की लेस लगी हुई मिल जाएगी चारों तरफ से। और फुल इस पे आपको ना थोड़ा सा ना ग्लिटर टाइप का फॉइल प्रिंट मिल जाएगा। और इसका फैब्रिक है शिफॉन, जो कि बहुत ही सॉफ्ट है। और ये मैंने वेयर करके दिखाया है, पहन बाद बहुत ही प्यारा लग रहा था। और उसका कंफर्टेबल भी काफ़ी अच्छे से है, क्वालिटी वाइज भी काफ़ी अच्छा है और उसका फैब्रिक भी सिल्क ब्लेंड काफ़ी अच्छा है। आप इसे ना हेवी भी वेयर कर सकते हो, wedding या फेस्टिवल दोनों में भी ज़रूर ट्राई कर सकते हो। आज के प्रोडक्ट्स तो सभी प्रोडक्ट्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आप इसे फेस्टिवल पे भी पहन सकते हो या फिर wedding में भी। heavy work कर रखा है, काफ़ी अच्छा है, ज़रूर ट्राई कर सकते हो। और इनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जाके चेक कर लेना। Thank you friends for watching, like share and subscribe.